Hello students, welcome to our channel Shree Career Institute. तो हमने क्लास सिक्स की पूरी इंग्लिश, English Reader की हमने पूरी इंग्लिश कंप्लीट कर ली है। Then हम अब स्टार्ट कर रहे हैं क्लास सेवन्थ की इंग्लिश और बहुत जल्द आपके पास क्लास एट्थ की इंग्लिश के वीडियोस भी आ जाएंगे। तो बिना देरी के चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि मैं इस चैनल पर, सिर्फ इस एक चैनल पर आपको हर क्लास की इंग्लिश और बाकी अदर सब्जेक्ट पर भी वीडियोस प्रोवाइड करने वाली हूँ विद नोट्स। तो जल्दी से चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। चलिए अब बिना देरी किए करते हैं हमारे आज के लेसन को start. Lesson 1, The Rainbow. चलिए स्टार्ट करते हैं। Boats sail on the rivers. Boats का मतलब होता है नाव, और एस है तो नावें, एक से ज्यादा। सेल यानी होता है पानी पर चलना, रिवर्स यानी नदियां। तो क्या कह रहा है पोएट कि boats sail on the rivers यानी नदियां, जो नदियां रहती हैं नदियों पर नावें चलती हैं। And ships sail on the seas, और जहाज समुद्र पर चलते हैं। But clouds that sail across the sky, यानी कि लेकिन जो आकाश में उड़ने वाले बादल हैं, are appear are prettier far than these, वो कहीं अधिक सुंदर होते हैं। किससे? इनसे। यानी कि क्या कह रहे हैं पोएट कि जो नदियों पर नावें चलती है और समुद्र पर जहाज चलते हैं, उनसे भी ज्यादा सुंदर क्या है? जो आसमान को चीरता हुआ आसमान पर क्या चलते हैं? बादल चलते हैं। आगे देखते हैं। There are bridges on the rivers, नदियों पर पुल हैं। As pretty as you please, जितना चाहो उतना सुंदर है। But the bow that bridges heaven, लेकिन वो धनुष जो स्वर्ग को बांटता है, मतलब कि स्वर्ग जैसा दिखाई देता है, क्योंकि वो बादलों के बीच में से निकलता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। एंड ओवरटॉप्स the trees, और पेड़ों पर चढ़ जाता है। And builds a road from sky to earth to sky, और धरती से आकाश तक क्या बनाता है? सड़क बनाता है।
Is prettier far than these, इनसे कहीं अधिक सुंदर है। पहली चार लाइंस में पोएट बोल रहा है कि जो नदियों पर नावें चलती है और समुद्र में जहाज चलते हैं, उनसे भी ज़्यादा सुंदर है आसमान में चलने वाले बादल। और इन बाकी की लाइंस में पोएट ये कहना चाह रहा है कि जिस तरीके से नदियों पर ब्रिज होते हैं, उसी तरीके से जो आसमान में एक ब्रिज की तरह हमें रेनबो दिखाई दे रहा है, वो इन सभी से ज़्यादा सुंदर है। थॉट ऑफ द लेसन क्या है? ब्यूटी इज नेचर्स कोइन, यानी कि सुंदरता प्रकृति का सिक्का है। चलिए अब हम इसकी एक्सरसाइज देख लेते हैं। फर्स्ट है लिसन एंड रिपीट, सुनिए और दोहराइए। तो दोहराइए मेरे साथ, मैं वर्ड्स बोलूंगी और आपको सुनकर उन्हें दोहराना। You have read the poem, find out which line ends with similar sounds. Example, earth, birth, worth, trees, sail, mail, pale. जैसे कि ये सारे वर्ड्स यहाँ पर लिखे हुए हैं, तो यहाँ हमें दिख रहा है कि हमें पोम को रीड करना है। आपने अभी पोम को रीड की है, तो अब आपको ये देखना है कि कौन सी लाइंस में सिमिलर वर्ड्स आ रहे हैं जिनके साउंड सिमिलर है एंड सिमिलर साउंड से हो रहे हैं। जैसे कि हमने देखा अर्थ, बर्थ है, वैसे earth, birth, worth, sail, mail, pale, ठीक उसी तरह से कैसे हमने देखा ट्रीज है, तो ट्रीज के अलावा और हमें क्या दिखाई दे रहा है? यहाँ पर हमें दिखाई दे रहा है ट्रीज, दीज, प्लीज, तो हम ये सब लिख सकते हैं यहाँ पर, ट्रीज, दीज, प्लीज। आगे देखते हैं, listen to the sentences given below carefully and then choose the words that rhyme and write them in the table given. अब हमें यहाँ पर इन वर्ड्स को, इन सेंटेंसेस को पढ़ना है केयरफुली और वर्ड जिनके राइम सेम है उन्हें नीचे टेबल में लिखना है। जैसे कि फर्स्ट यहाँ पर बैक केक दिया हुआ है, वैसे ही नेक्स्ट में पढ़ेंगे हम तो यहाँ है किंग और सिंग लिख देते हैं, किंग सिंग। सेकंड है a cat sat on a mat, तो क्या क्या सेम है? केट, सेट, मैट सब सेम है, लिख देंगे दो, सेट और मैट। नेक्स्ट है the little boy danced with joy, तो बॉय और जॉय।
नेक्स्ट है a hen wrote with a pen, तो हैन और पेन। नेक्स्ट है the frog sat on a log, तो फ्रॉग और लॉग। आगे बढ़ते हैं, comprehension, choose the correct option. First है what do you think the poem is about. आपको क्या लगता है पोएम किसके बारे में होगी? तो हम सभी को पता है पोम किसके बारे में थी, The Rainbow. नेक्स्ट है where do boats and ships sail. Boats और शिप्स कहाँ पर तैरते हैं या कहाँ पर चलते हैं? तो बोट्स के लिए ऑप्शन है रोड, स्काई या रिवर। तो आंसर आपको पता है नावें नदियों पर चलती है। और शिप्स, शिप्स कहाँ चलती है? सी, यानी कि समुद्र पर। आगे देखेंगे the rainbow makes a bridge. Rainbow कहाँ ब्रिज बना रहा है? ट्रेन पर, फ्रॉम अर्थ टू स्काई, जमीन से आसमान तक, या ओवर टॉल बिल्डिंग्स, या मंजिलों के ऊपर। कहाँ बना रहा है वो? अर्थ से स्काई तक। द प्रिटिएस्ट ब्रिज इज, सबसे सुंदर ब्रिज कौन सा है? Made by a rainbow, rainbow से बनने वाला ब्रिज। नेक्स्ट है the rainbow is the, rainbow क्या है? सबसे ज्यादा सुंदर है, यानी प्रिटीएस्ट है। अब यहाँ क्वेश्चन थर्ड में वर्ड पावर में है pick the odd word out and encircle it as given in the example. अब जैसे एग्जाम्पल में यहाँ पर दिया हुआ है रिवर, पॉन्ड, सी और रोड, तो इन सभी में से हमें कोई अलग, चारों में से अलग क्या है? देखो रिवर भी नदी है, पॉन्ड वो भी पानी की एक जगह है, सी भी पानी की है, लेकिन रोड पर पानी नहीं होता है। तो ये इस तरीके से इनसे अलग है, जो अलग है हमें उस पर सर्कल बनाना है। सेकेंड है शीप, बोट, एरोप्लेन और येच। तो शीप, बोट और येच पानी पर चलती है, लेकिन एरोप्लेन हवा में। देन एरोप्लेन पर आप सर्कल बना देंगे। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है क्लाउड, स्टार, मून और अर्थ। तो क्लाउड बादल हैं जो आसमान में रहते हैं, और स्टार भी, मून और अर्थ एक प्लेनेट है।
नेक्स्ट है सी, बस, ट्रैक्टर, कार। तो ऑब्वियसली हमें पता है कि बस, ट्रैक्टर और कार तो व्हीकल्स है, लेकिन सी क्या है? समुद्र है। नेक्स्ट है ग्रीन, ऑरेंज, येलो, फ्लावर। तो ये तीनों तो कलर्स के नेम है, but flower is not name of colour. Next देखते हैं, use the following words appropriately in the sentence given below. यानी कि ये जो फॉलोइंग वर्ड्स हैं इन्हें ठीक से पढ़ना है और उन्हें हमें फिल करना है। शिप्स ऑन द सीज, तो शिप्स सी पर क्या करती है? सेल। तो यहाँ पर लिख देंगे हम sail. I saw a in the sky yesterday. मैंने स्काई में, मतलब कल मैंने आसमान में क्या देखा? Rainbow. Are often seen in the sky in the rainy season. तो रेनी सीजन में अक्सर आसमान में क्या दिखाई देता है? क्लाउड्स यानी बादल। Namrata is a girl. Namrata कैसी लड़की है? प्रीटी। नेचुरल ब्यूटी ऑलवेज, प्राकृतिक जो सुंदरता है वो मुझे हमेशा क्या करती है? खुश करती है। प्लीजेस मी। चलिए आगे देखेंगे grammar in use. Read the following table. देखिए ये सुपरलेटिव डिग्री होती है, यहाँ पर ये इसकी कंपैरेटिव डिग्री है और ये सुपरलेटिव डिग्री है। कई सारे वर्ड्स होते हैं जिसे हमें अच्छा, थोड़ा अच्छा और बहुत अच्छा, या अच्छा, बहुत अच्छा, सबसे अच्छा। तो अच्छे के लिए, फिर बहुत अच्छे के लिए और फिर सबसे अच्छे के लिए, तो उस तरीके से यहाँ पर टेबल बनी हुई है कंपैरेटिव और सुपरलेटिव डिग्रीज की। जैसे pretty, prettier, prettiest, great, greater, greatest, wise, wiser, wisest, high, higher, highest, bright, brighter, brightest, smart, smarter, smartest, small, smaller, smallest, fresh, fresher, freshest, tall, taller, tallest, thick, thicker, thickest.
I hope कि आपको पूरी वीडियो अच्छे से समझ में आई होगी और अगर कोई डाउट्स है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं और कमेंट करके मुझे ये भी बताइए कि आपको वीडियो एक्सप्लेनेशन कैसी लगी। Thanks for watching this video. Take care, bye bye.